नमस्कार, Mama bacha में आप सबका स्वागत है। तो आज की वीडियो में फिर से लेकर आई हूँ एक रेसिपी का। तो आज मैं बताने वाली हूँ बच्चों के लिए आप Corn Sandwich घर पे कैसे बना सकते हैं। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही सिंपल है और सबसे अच्छी बात आसान है, बहुत ही आसान है ये रेसिपी। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और I am sure आपके बच्चे को और आपको सबको बहुत पसंद आने वाली है ये रेसिपी। तो सबसे पहले आपको एक पैन में, एक बर्तन में पानी गर्म होने के लिए रख देना है। मैं यहाँ पर फ्रोज़न कॉर्न यूज़ कर रही हूँ। ये कॉर्न आपको आराम से मार्केट में मिल जाएगा। इसको स्टोर करके आपको फ्रिज में फ्रिज में स्टोर करके एक्चुअली इसको रखना होता है। तो सबसे पहले हम इसको वॉश कर लेंगे। वैसे तो ये स्वीट होते हैं और इन्हें ज़्यादा कुछ पकाने की ज़रूरत नहीं होती है, बट फिर भी हम इसे दो मिनट के लिए पानी में बॉईल करेंगे। तो पानी में मैंने नमक भी डाला है आधा चम्मच करीब, और जो कॉर्न है उनको वॉश करके मैंने डाल दिया है। इसके बाद हम इसको चलाएंगे, जब तक कि ये पकेगा तब तक कि हम यहाँ पर सब्जियों काट लेते हैं। तो सब्जियों में बेसिकली आपको काटना है प्याज और कैप्सिकम। अगर आप टमाटो काटना चाहें तो वो भी काट सकते हैं, और अगर आप गाजर भी काटना चाहें तो वो भी काट सकते हैं। बाकी यहाँ पर अपने कॉर्न हैं जो वो बॉईल हो चुके हैं। अब इन कॉर्न को हम डाल देंगे एक बड़े वाले बोल में और उसमें हम बाकी की सब्जियां डाल देंगे जो हमने काट रखी है। अगर मान लीजिए आपके पास कॉर्न नहीं है तो भी आपको कोई ज़रूरत नहीं है, आप टमाटर और प्याज और जो शिमला मिर्च है बस इससे ही बना सकते हैं। इसके बाद हम इसमें यूज़ करने वाले हैं मेयोनीज़। कभी करीब तीन चम्मच मैंने यहाँ पर मेयोनीज़ डाली है। फिर मसाले में हम डालने वाले हैं इसमें थोड़ा सा आधी चम्मच काली मिर्च, आधे चम्मच मैंने डाला है ऑरिगेनो, और साथ में मैंने डाला है थोड़ा सा सफ़ेद नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ज़रा सा काला नमक, क्योंकि काला नमक और मेयोनीज़ जब मिलते हैं ना तो टेस्ट ज़बरदस्त देते हैं। और फिर बस इसको मिक्स कर लेना है। अगर आपके पास चीज़ है उसको भी डालो तो और मस्त लगेगा। और अगर आपके पास ग्रीन चटनी है, मिर्च डाल के नहीं, धनिया पत्ती वाली भी चटनी, अगर बच्चों को जैसे मिर्च नहीं खाते हैं तो वो भी आप लगा सकते हो। तो मैंने एक स्लाइस में, ब्रेड की एक स्लाइस में केचप लगाया है। मेरे पास अभी ग्रीन चटनी नहीं थी तो मैंने चिली सॉस लगा लिया है। और बस एक ब्रेड में हमने ये जो मसाला तैयार किया है स्टफिंग का, कॉर्न वाला, उसको हम लगा करके सैंडविच को हम सेकेंगे। तो मैं तवे का इस्तेमाल कर रही हूँ, आपके पास अगर सैंडविच मेकर है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हो। तवे पे अगर आप सेक रहे हो तो मेक श्योर ये मीडियम से लो फ्लेम पे ही हो, लेकिन जब तवा अच्छा गर्म हो जाए मीडियम पे रखने के बाद, उसके बाद ही आप सैंडविच को सेकना। और अगर आप सैंडविच को धीमी आंच में सेकोगे तो बहुत बुरे लगेंगे वो। और हो सके तो बच्चों के लिए जो भी आप बनाओ, सैंडविच हो, पराठा हो, कुछ भी हो, तो शुद्ध घी जो होता है उसका इस्तेमाल करो, बटर वटर का इस्तेमाल ना ही करो तो वो बेटर है। और हो सके तो जो अगर आपके बच्चे ढाई तीन साल से छोटे हैं तो नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल मत करो। तो ये सैंडविच हमारा तैयार हो चुका है, बहुत ही क्रिस्पी। आपको मैं अभी आवाज़ सुनाती हूँ कितना क्रिस्पी है ये। तो अगर आप इसको मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे ना, उसके जस्ट तीस सेकेंड बाद करीब इसको अगर आप कट करेंगे तो ब्रेड अपने आप ही क्रिस्पी हो जाती है और बहुत टेस्टी लगती है और खाने में ज़बरदस्त मज़ा आता है। चीज़ अगर डाल लेंगे तो और अच्छी बात है। और दो साल के छोटे बच्चों को आप ब्रेड वगैरह ना ही दें तो अच्छा है। तो मुझे लगता है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much, thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।